अगर स्किन पर कालापन आ गया है, धूप का निशान आ गया है या फिर स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो गई है, डेड स्किन निकल रहा है, तो इन सारी समस्याओं से छुटकारा पा सकते हो इस home remedy की मदद से। इस home remedy को आप एक बार बनाओगे ना तो बार बार बनाओगे और इसे यूज़ करोगे, क्योंकि इसे बनाने में हमारा बहुत ज़्यादा पैसा भी खर्च नहीं होगा और ना ही टाइम वेस्ट होगा। बस घर की कुछ चीज़ों का यूज़ करेंगे और पूरी तरीके से सेफ भी रहेगा। और आप इसे पूरे बॉडी पर अप्लाई कर सकते हैं, हाथ पर, पैर पर, फेस पर। इसे यूज़ करने के बाद आपका फेस, हाथ पैर अलग ही ग्लो करने लगेगा और अलग ही शाइन भी आ जाएगी। बहुत ही बढ़िया ये face pack है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमें लेना है आलू। मैंने यहाँ पे सफ़ेद आलू ले लिया है। इस तरह का हमें सफ़ेद आलू ही लेना है, क्योंकि मार्केट में ना अलग अलग तरह के आलू आते हैं, जैसे कि लाल आलू, सफ़ेद आलू, लेकिन इसे बनाने के लिए हमें सफ़ेद आलू ही लेना है। यहाँ पर मैंने एक सफ़ेद आलू ले लिया है। और हाँ, एक बात का आपको ध्यान रखना है कि आलू एकदम टाइट होना चाहिए, यानी कि एकदम फ्रेश आलू होना चाहिए। तो मैंने आलू को अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद आलू को ना ग्रेट कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ग्रेटर ले लिया है और आलू को इस तरह से ग्रेट कर लेंगे। आलू के छिलके को मैंने नहीं निकाला है। अगर आप चाहे तो इसके छिलके को निकाल कर फिर ग्रेट कर सकते हैं। अगर आप इसे ग्रेट नहीं करना चाहते तो मिक्सी जार में पीस भी सकते हैं। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, पहली बार आप इसे बनाकर ट्राई करोगे ना तो एक ही बार में आपको फ़र्क दिखना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने आलू को ग्रेट कर लिया है। इस तरह से आलू को ग्रेट करने के बाद अब इसके जूस को निकालेंगे। तो इस तरह से हाथ में लेके इस तरह से दबाते हुए इसके जूस को निकाल लेना है। तो बहुत ही अच्छे से ना स्टार्च जो है निकल जाएगा। तो आलू में होता है स्टार्च जो कि नेचुरल तरीके से ब्लीच का काम करता है। अगर आपके फेस पर दाग धब्बे होंगे, pigmentation होगी या फिर झाइयाँ होगी तो पूरी तरीके से उसे रिमूव कर देगा। तो यहाँ पर मैंने आलू के जूस को निकाल लिया है। इस तरह से आलू के जूस को निकालने के बाद इसे ना ऐसे नहीं छोड़ना है, तुरंत ही इसे बनाकर हमें तैयार कर लेना है, क्योंकि अगर आप इसे ऐसे ही छोड़ देंगे ना तो फिर इसका जूस काला पड़ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच आलू का जूस ले लिया है और इसमें डालेंगे गुलाब जल। तो एक चम्मच इसमें गुलाब जल डालेंगे। तो दो चम्मच मैंने आलू का जूस लिया है, तो एक चम्मच इसमें गुलाब जल डाल देंगे। गुलाब जल डालने के बाद अब इसमें डालेंगे गेहूं का आटा। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच गेहूं का आटा ले लिया है। एक चम्मच इसमें गेहूं का आटा डालेंगे। आप गेहूं के आटे की जगह पे चावल का आटा भी डाल सकते हैं। और आधा चम्मच इसमें डालेंगे बेसन और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और हाँ, आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे मुझे भी पता चल सके कि मेरी वीडियो कहाँ से देखी जा रही है। इस तरह अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसमें ना एक भी लम्स नहीं होना चाहिए, अच्छे से इसे मिक्स कर ले। इस तरह मिक्स करने के बाद इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देना है। तो इसे मैंने पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था। पाँच मिनट रखने के बाद फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह मिक्स करने के बाद अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। तो इसमें ना एक चुटकी हल्दी पाउडर डालना है। मैंने यहाँ पे एक चुटकी हल्दी पाउडर ले लिया है और इसके अंदर डाल देंगे। हल्दी पाउडर ना कलर को गोरा करता है, तो आप इसके अंदर थोड़ा सा हल्दी पाउडर ज़रूर डालें। हल्दी पाउडर डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें डालेंगे ग्लिसरीन। तो यहाँ पर मैंने ग्लिसरीन ले लिया है और दो बूंद इसमें ग्लिसरीन डाल देंगे। अगर आपके पास ग्लिसरीन नहीं है तो आप ग्लिसरीन की जगह पे शहद भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो बूंद इसमें ग्लिसरीन डाल दिया है। इसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हाँ, हमने इसमें जो भी चीज़ें डाली है ना, उसमें से अगर कोई भी चीज़ आपकी स्किन को सूट नहीं होती है तो आप उसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे कैसे लगाना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो मैं यहाँ पे हाथ पे लगा के दिखा रही हूँ। आप इसी तरह से हाथ पर, पैर पर, फेस पर या फिर गर्दन पर इसे लगा सकते हैं। तो इस तरह से हाथों में लेकर इस तरह से ना हाथ पर लगाना है और हल्के हाथों से इसे रफ करना है। ज़्यादा हेवी हाथ से आप इसे रफ ना करें, इस तरह से ना हल्के हाथों से रफ करें। फर्स्ट टाइम आपको थोड़ा फ़र्क दिखेगा, लेकिन जब आप इसे दो तीन बार लगाओगे ना तो आपको ज़्यादा फ़र्क दिखेगा और आप इसे लगाना पसंद भी करोगे। ये एकदम केमिकल फ्री है और बहुत ही बढ़िया home remedy है। जिस दिन आप इसे लगाओगे ना उस दिन आप साबुन या फेस वॉश का यूज़ मत कीजिएगा। इसे आपको हफ्ते में दो बार लगाना है। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इसे हफ्ते में एक बार ज़रूर लगाएं। और इस तरह से हल्के हाथों से रफ करने के बाद इसे 10-15 मिनट तक के लिए ऐसे ही छोड़ दें। अगर आपके पास समय नहीं है तो कम से कम इसे आप सात मिनट ज़रूर रखें, तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और सात मिनट बाद फिर आप इसे नॉर्मल पानी से धो लें। इसे लगाकर मैंने 10 मिनट रखा है और 10 मिनट बाद फिर पानी से इसे मैंने धो लिया है। और धोने के बाद आप देख सकते हैं कितना अच्छा ग्लो आ गया है। आप इस home remedy को 15 मिनट लगा के रखेंगे ना तो आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। आपका फेस, हाथ पैर अलग ही ग्लो करने लगेगा और अलग ही शाइन भी आएगा। तो अब आपको पार्लर जाकर मोटी पैसा रकम खर्च करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप इस home remedy की मदद से घर पे ही आपकी स्किन को फेयर कर सकते हैं, glowing कर सकते हैं और बहुत ही आसान तरीका है और इसमें आपका टाइम भी वेस्ट नहीं होगा। आप देख सकते हैं जिस हाथ पर हमने लगाया ना वो कितना अच्छा ग्लो कर रहा है। दोनों हाथ में आपको फ़र्क दिख रहा होगा। तो पहली बार में थोड़ा फ़र्क दिखेगा, लेकिन जब आप इसे दो तीन बार लगाओगे ना तो आपको ज़्यादा फ़र्क दिखेगा। तो आपको वीक में एक बार इसे ज़रूर लगाना है। तो आप एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। और हाँ फ्रेंड्स, आपको ये home remedy पसंद आई हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर ले, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक्स फॉर वॉचिंग।